है। लेकिन सबसे बड़ी बात स्टूडेंट्स के पास ये आखिर खड़ी होती है, आखिर हम लोग तैयारी कैसे करें, क्योंकि आप सभी को पता है कि जब से आप लोगों का चार साल का ग्रेजुएशन कर दिया है तब से एग्जाम पैटर्न में काफी ज्यादा मेरे दोस्तों टफ कर दिया है। यकीन नहीं होता है तो पीवाईक्यू उठा करके कम से कम दो साल का देख लीजिएगा। तो फाइनली मेरे दोस्तों बहुत सारे स्टूडेंट्स के मन में डाउट होती है कि सर syllabus में तो मुझे मेरा बुक में भी मिल जाएगी, लेकिन सर मेन प्रॉब्लम यहाँ पे ये आके खड़ी होती है कि सर हम लोग तैयारी कहाँ से करेंगे। तो मेरे दोस्तों टेंशन लेने की आवश्यकता नहीं है। अगर आप bbmku यूनिवर्सिटी से रिलेटेड है तो आपका छोटा भाई अभी भी आपके पास खड़े हैं। कुछ नहीं करना है, अभी डाउनलोड करना है प्ले स्टोर से Missile Classes के ऐप को। जैसे ही आप Missile Classes के ऐप को ऑन करेंगे मेरे दोस्तों, जैसे ही आप ऐप को डाउनलोड करेंगे आपके सामने सेमेस्टर वन का बहुत सारे कोर्सेस होगी, पर आपकी आंखें बाज की तरह होनी चाहिए और आपको क्लिक होना चाहिए History में। मेरे दोस्तों यहाँ पे History का जो आप लोगों का ऑनलाइन क्लास है बहुत जल्द, बहुत ही जल्द आप लोगों का ऑनलाइन क्लास स्टार्ट हो रही है और आप लोगों का ऑनलाइन क्लास में सातों दिन क्लासेस मस्त तरीके से दिए जाएंगे। तो लेट ना करें, ऑनलाइन क्लास का आनंद ले। प्रॉमिस करता हूं मेरे बड़े भाई और मेरे बड़े बहन यानी मेरे दीदी, वादा करता हूं आप लोगों से कि इतना बेहतर तरीके से मैं आप लोगों को समझाऊंगा, एक्सप्लेनेशन करूंगा, लिखने का तरीका बताऊंगा, नोट्स प्रोवाइड करूंगा, पीवाईक्यू प्रोवाइड करूंगा, सिलेक्टेड क्वेश्चन दूंगा। इतना बेहतर तरीके से मैं आप लोगों को स्टडी कराऊंगा, आपके सोच से दस गुना ज्यादा, वादा करता हूं। पर शर्त है कि आपको सही डायरेक्शन पे आपको जाना पड़ेगा। सही डायरेक्शन के लिए बस कुछ नहीं करना है, प्ले स्टोर से Missile Classes के आपको डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद इस कोर्स को आपको जरूर बाय कर लेना है। इस कोर्स में आपको क्या-क्या मिलेगा, History मिलेगी, पॉलिटिकल साइंस मिलेगा, अंडरस्टैंडिंग इंडिया, हिंदी मिलेगी, सेक पेपर का जो डिजिटल एजुकेशन है वो भी मिलेगा, हिंदी जो एईसी पेपर में हिंदी होती है वो सारे सब्जेक्ट जो है अवेलेबल कराई जा रही है इस कोर्स के माध्यम से। लेट ना करें, जाएं ज्वाइन करें। और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक आप लोगों का WhatsApp Group का लिंक बनाया गया है, उस WhatsApp Group को बिल्कुल आप लोग ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक है। तो मैं बात करता हूं मेरे दोस्तों फिलहाल आप लोगों का History honours से रिलेटेड जो आप लोग bbmku यूनिवर्सिटी से बिलोंग करते हैं। सबसे पहले मेरे दोस्तों मैं अपना परिचय दूं आप लोगों को। सबसे पहले मैं बताना चाहूंगा कि कोई भी स्टूडेंट्स चाहते हैं कि सर मुझे आपसे मिलना है, कोई भी स्टूडेंट्स अगर चाहते हैं कि सर आपसे मुझे मिलना है, तो मेरे दोस्तों मेरा जो है धनबाद, याद रखिएगा मेरा जो अपना रेसिडेंशियल है वो धनबाद डिस्ट्रिक्ट में ही पड़ता है। किसी को भी मिलना है तो आप लोग याद रखिएगा मेरा घर है अपना दामोदर घाटी परियोजना के सामने मेरा हाउस है। कभी भी पंचेत डैम घूमने के लिए आए तो हमारे साथ मुलाकात जरूर करें, है ना। चलिए सर अब आते हैं सर हमारा यूनिट। आप सभी को पता होना चाहिए कि हम लोग पढ़ते थे वहां पे, जब भी हम लोग पढ़ाई करते थे क्लास इलेवन, टेन, ट्वेल्व में, तो वहां पे हमारा चैप्टर आती थी। यस या नो? सारा स्टूडेंट्स कहेंगे सर उस समय हमारा चैप्टर आती थी, पर यहाँ पे आपका चैप्टर नहीं आएगी। याद रखिएगा यहाँ पे आएगा आपका यूनिट। क्या आएगी मेरे दोस्तों? यूनिट आएगी। बातों को एकदम सही तरीके से समझना जरूरी है। यहाँ पे यूनिट आएगी। जैसे हम लोगों का यूनिट नंबर वन का नाम है भारतवर्ष की अवधारणा। यूनिट नंबर वन का जो हमारा नाम है, याद रखेंगे भारतवर्ष की अवधारणा। इस यूनिट के अकॉर्डिंग हम लोग को कौन कौन से टॉपिक के बारे में डिस्कस करना है वो आपको यहाँ पे देखना होगा सही तरीके से। जैसे भारतवर्ष को समझना, भारतवर्ष की अवधारणा, नामकरण। फिर हम लोग यूनिट नंबर टू के जो हमारा टॉपिक नंबर टू है इसमें हमको पढ़ना है भारत की विविधता के बारे में, जैसे भारत की जलवायु कैसी है, भारत की मिट्टी कैसी है, भारत की वन कैसी है, भारत में किस प्रकार की फसलें का उत्पादन होती है, कैसे उत्पादन होता है, किस प्रकार की जलवायु की आवश्यकता होती है। ये हमें लग रहा है सुनने में सर ये तो जियोग्राफी का टर्म है, बिल्कुल नहीं, ये आप लोगों के इतिहास में ही आपको पढ़ना है, इस बात को आप लोग ध्यान रखेंगे। तो इस सारे चीज के बारे में नोट्स तैयार हो चुकी है, दो से चार दिन के अंदर में आप लोगों को क्लासेस स्टार्ट हो जाएगी। जल्दी से आप लोग क्लास को ज्वाइन कर लीजिएगा। समय की भारतीय अवधारणा, याद रखिए समय की भारतीय अवधारणा यानी भारतीय की समय की किस प्रकार की अवधारणा होती है, यह हम लोग का जो हमारा यूनिट नंबर थ्री है, याद रखेंगे यूनिट नंबर वन का लेसन नंबर जो हमारा थ्री है, यहाँ पे हम लोग को डिस्कस करना है। यहाँ पे यूनिट नंबर वन में आप सभी से एक क्वेश्चन आएगी पंद्रह मार्क्स का। कितना क्वेश्चन आएगी? एक क्वेश्चन आएगा पंद्रह मार्क्स का। अगर मैं बात करूं यूनिट टू का मेरे दोस्तों, तो यूनिट टू का जो हमारा नामकरण है वह यूनिट टू का नाम है भारत इतिहास, यानी भारतीय इतिहास का वर्गीकरण करना है। भारतीय इतिहास का क्या करना है? वर्गीकरण करना है, है ना। चलिए सर क्या क्या वर्गीकरण करना है, तो देखिए हमारा टॉपिक नंबर वन पे आता है हमारा क्या, टॉपिक नंबर वन में हमारा बनता है भारतीय इतिहास का वर्गीकरण, प्राचीन, मध्यकालीन और आधुनिक कालीन। जैसे मैंने आप लोगों को बताया था कि इतिहास तीन टाइप का होता है, पहला होता है प्राचीन कालीन, मध्यकालीन और आधुनिक कालीन। इन सब के बारे में हम लोगों को डिस्कस करना है तथा साथ ही साथ समकालीन भारत के बारे में भी हम लोगों को पढ़ना है। पढ़ाने की गारंटी मेरे अंदर में रख दीजिए, बाकी आपका मेहनत करने की गारंटी आपके पास होगी, है ना। ये हमारा याद रखिएगा जो हमारा यूनिट नंबर टू है उसका टॉपिक नंबर वन में ये पढ़ना है। टॉपिक नंबर टू के मैं बात करूं तो भारतीय इतिहास का कल विभाजन, यानी भारतीय इतिहास में कैसे कल विभाजन हुई थी इसके बारे में हम लोगों को पढ़ना है, याद रखिएगा टॉपिक नंबर टू में। अगर मैं चलूं आप लोगों को लेकर टॉपिक नंबर थ्री के बारे में अगर मैं आप लोगों से बोलूं तो टॉपिक नंबर थ्री जो है भारतीय इतिहास के साहित्य स्रोत। अब भारतीय इतिहास के बहुत सारे स्रोत है, तो क्या क्या स्रोत पढ़ना है मेरे दोस्तों, तो देखिए स्रोत में हम लोगों को पढ़ना है प्राचीन भारत के साहित्यिक स्रोत, प्राचीन भारत के साहित्यिक स्रोत के बारे में पढ़ना है। फिर हम लोगों को पढ़ना है मध्यकालीन भारत के साहित्यिक स्रोत के बारे में पढ़ना है, यानी हमें प्राचीन काल के बारे में भी पढ़ना है, मध्यकालीन के साहित्य के बारे में भी पढ़ना है, उसके बाद आधुनिक भारत के साहित्य स्रोत के बारे में भी पढ़ना है। यानी यहां से भी आपके पेपर में एक क्वेश्चन बनेगी पंद्रह मार्क्स का। कोई भी स्टूडेंट्स नहीं चाहेंगे कि सर हमारा यहां से क्वेश्चन छूट जाए, उसके लिए आपको सही तरीके से राइट डायरेक्शन पे आपको तैयारी करना होगा, ठीक है। तो मेरे दोस्तों याद रखिएगा, खास करके अगर आप में से कोई स्टूडेंट्स है जो बीएसके कॉलेज से रिलेटेड है, बीएसके कॉलेज जो मैथन है, याद रखिएगा जो बीएसके कॉलेज मेरे दोस्तों मैथन है, अगर आप लोग वहां पे पढ़ रहे हैं तो आप लोग हमारे साथ मुलाकात कर सकते हैं, वहीं पे मेरा उसी के आसपास में हमारे डेरा है, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग इजीली से यहाँ तक यूनिट नंबर टू को बहुत बेहतर तरीके से समझ गए। प्राचीन भारत के साहित्य, मध्यकालीन भारत के साहित्य, आधुनिक कालीन के भारत के साहित्य के बारे में पढ़ना है, क्योंकि मैं बीएसके कॉलेज से ही अपने स्टडी पूरा किया हूं, ठीक है। अब आते हैं सर पुरातत्व स्रोत क्या है। अब हमारा जो आती है मेरे दोस्तों, इसी में हमारा टॉपिक नंबर टू, जो हमारा यूनिट नंबर टू है, इसी में हम लोगों को एक एक्स्ट्रा टॉपिक पढ़ना है, क्या? पुरातत्विक स्रोत। पुरातत्विक स्रोत अभी जो मैं बताया हूं आप लोगों का किसके बारे में, तो ये मैं बताया हूं आप लोगों का साहित्यिक स्रोत के बारे में। किसके बारे में? साहित्यिक स्रोत के बारे में मैंने आप लोगों को बताया हूं। अब आते हैं पुरातात्विक स्रोत के बारे में हम लोगों को क्या क्या पढ़ना है, तो ध्यान से देखिएगा। मध्यकालीन भारत के पुरातत्व के बारे में पढ़ना है, यानी मध्यकाल के भारत के जो पुरातत्व है इसके बारे में हम लोगों को पढ़ना है। साथ ही साथ आधुनिक भारत के पुरातत्व स्रोत के बारे में पढ़ना है, उसके बाद विदेशी खाते के बारे में पढ़ना है, उसके बाद ग्रीक ग्रीक भाषा के बारे में पढ़ना है, चीनी भाषा के बारे में पढ़ना है, अरबी भाषा के बारे में पढ़ना है, यूरोपीय भाषा के बारे में पढ़ना है। यानी लगभग हम लोगों को तीन चार लैंग्वेज के बारे में जो हमारा यूनिट नंबर टू है इसके अकॉर्डिंग हम लोगों को पढ़ना होगा, ठीक है। इतना सारा मैं आप लोगों का एक क्वेश्चन यहां से भी पूछेगी पंद्रह मार्क्स का, ओके। मैं मार्क्स भी बताते चल रहा हूं ताकि स्टूडेंट्स को कंफ्यूजन ना हो कि कौन सा यूनिट से कितने मार्क्स के क्वेश्चन पूछे जाएगी, ठीक है। तो यहां तक आप लोगों को उम्मीद करता हूं कि समझ में आ गया होगा। अब मैं लेके चलता हूं आप लोगों को भारतीय भारतीय ज्ञान परंपरा और संस्कृति, ठीक है। भारतीय ज्ञान परंपरा संस्कृति के बारे में क्या पढ़ना है, तो भारतीय साहित्य की महिमा, वेद, वेदांग, उपनिवेश, जिसे हम लोग क्लास टू में पढ़े ना, वेद चार प्रकार के होते हैं, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद पढ़े हैं ना। ठीक इसी तरह से यहाँ पे वेद भी पढ़ना है, वेदांक भी पढ़ना है, उपनिवेश के बारे में भी पढ़ना है, ब्राह्मणवाद भी पढ़ना है, आर्यकिन भारत बारह इसके बारे में भी पढ़ना है, महाकाव्य के बारे में पढ़ना है, स्मृति पुराण के बारे में पढ़ना है, जैन धर्म और बौद्ध धर्म के साहित्य के बारे में पढ़ना है। याद रखिएगा जैन धर्म बौद्ध धर्म तो आएगा ही आएगा, तो इसलिए जैन धर्म और बौद्ध धर्म के साहित्य के बारे में भी हम सभी से मिलकर पूछे जाएंगे, तो हम लोग सब मिलकर उसका आंसर देंगे। चीख चीख कर जो मैं एक्सप्लेनेशन करूंगा उसको आपको ध्यान से सुनना है। अगर आप क्लास ज्वाइन करना चाहते हैं मेरे दोस्तों तो बिल्कुल आपको प्ले स्टोर से Missile Classes के आपको डाउनलोड कर लेना है, क्योंकि मैं यूट्यूब पे नहीं बताऊंगा, मैं बार बार बता रहा हूं, ठीक है। यूट्यूब ओपन प्लेटफॉर्म है, वहां पे सही नहीं होती पढ़ाना। यह हमारा अपना सेपरेट एप्लीकेशन है, Missile Classes के आपको प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेना है और वहां पे बहुत सारे कोर्सेज दिखेगी, पर आपकी आंखें बाज की तरह होनी चाहिए और आपका फोकस आना चाहिए History honours paper पे, जिसका फी आपको इजीली से दिख रहा है फोर डबल नाइन रुपीज में पूरा सेमेस्टर कंप्लीट सॉल्यूशन करवाया जाएगा। वादा करता हूं मेरे दोस्त कि ऑफलाइन में जो ट्यूशन कोचिंग कुछ भी करते हैं, अगर उससे ज्यादा दस गुना ज्यादा अगर फैसिलिटी, दस गुना ज्यादा एक्सप्लेनेशन की जो क्राइटेरिया है अगर आपको नहीं मिलेगी तो आप बता दीजिएगा, ठीक है। ये डिपेंड करता है आपके ऊपर कि आप कैसे पढ़ाई करेंगे, ठीक है ना। चलिए सर, अब मैं बात कर रहा हूं आप लोगों का जो हमारा टॉपिक नंबर टू है, भारतीय शासकीय प्रणाली, तक्षशिला और विक्रमशिला, जो दो गो विश्वविद्यालय है, तक्षशिला विश्वविद्यालय, विक्रमशिला विश्वविद्यालय, ये सब के बारे में भी यहाँ से आपके पेपर में एक क्वेश्चन पूछे जाएंगे पंद्रह मार्क्स का ये टॉपिक से, ठीक है। फिर evolution of language and spirit, उसके बाद हम लोग पढ़ना है खरोष्ठी लिपि, पाली लिपि, ये जो हमारा लिपि है ना, लिपि, लिपि के बारे में भी हम लोगों को पढ़ना है। तीन चार टाइप का जो लिपि होती है उसके बारे में भी हम लोगों को पोस्टमार्टम करना है। इसका पोस्टमार्टम तो क्लास में होगी, ऑनलाइन क्लास में, ठीक है। अगला, अगला देखना है कि धर्म और दर्शन, क्या देखना है मेरे पास धर्म और दर्शन में, धर्म और दर्शन, बौद्ध धर्म, जैन धर्म के बारे में हम लोगों को पढ़ना है, सिख धर्म के बारे में पढ़ना है, ठीक है ना। उसके बाद आते हैं वसुधैव कुटुंबकम का महत्व के बारे में पढ़ना है। इसके बाद हम लोग को प्राचीन भारत में राज्य संरचना, कुल परिवार, गांव, जन, जनपद क्या है। जैसे आप लोगों को मैं क्लास ट्वेल्व में बताया था सोलह महाजनपद होती है, इसमें सोलह महाजनपद में सबसे शक्तिशाली महाजनपद कौन था, तो मगध महाजनपद। मगध महाजनपद सबसे शक्तिशाली महाजनपद थे। ये सब के बारे में मैंने आप लोगों को बहुत बेहतर तरीके से आप लोगों को समझाया था, बताए थे या नहीं? सारे स्टूडेंट्स कहेंगे सर बिल्कुल आपने सही कहा कि आपने बताया था। तो याद रखिएगा इतना सारा आपको पढ़ना होगा, याद रखना है लेसन नंबर यानी यूनिट नंबर थ्री में। अगर मैं चलूं आप लोगों का यूनिट नंबर फोर में, तो याद रखिएगा वाणिज्य और प्रौद्योगिक आर्थिक परंपरा, क्या क्या पढ़ना है। प्राचीन भारत में वाणिज्य एवं प्रौद्योगिक, प्रौद्योगिक का मतलब जो है फैक्ट्री, प्राचीन भारत में, मध्यकालीन भारत में, आधुनिक कालीन भारत में किस प्रकार से फैक्ट्री का विकास हुई, फैक्ट्री बसने से भारत की स्थिति में, भारत की संरचना में, भारत के लोगों पे क्या असर पड़ा, इसके बारे में भी हम लोगों को पढ़ना है। उसके बाद हम लोगों को पढ़ना है भारतीय अंक प्रणाली और गणित, चिकित्सक वाणिज्य के बारे में पढ़ना है। चिकित्सक आने से, जैसे चिकित्सा मान लेते बड़े बड़े हॉस्पिटल को ओपन हो गया, हॉस्पिटल ओपन होने से हमारे भारत की परंपरा पे, हमारे भारत के संस्कृति पे, भारत के आर्थिक क्रिया पे क्या क्या प्रभाव पड़ी है, क्या इफेक्ट पहुंची है, क्या असर हुई है, ये सब के बारे में भी हम लोग को देखना है।
फिर हम लोग देखना है कि भारतीय आर्थिक परंपरा में, भारतीय अर्थव्यवस्था में भूमि, वन, उसके बाद कृषि, उद्योग की अवधारणा, इसकी विशेषता, इसके महत्व के बारे में डिस्कस करना है, ठीक है। फिर हम लोग व्यापार देखेंगे, व्यापार में किस प्रकार वाणिज्य होती है, समुद्र के मार्ग के द्वारा कैसे व्यापार किया जाता है, इन सब के बारे में हम लोगों को लेसन नंबर फोर में याद रखना है, डिस्कस करना है। कहां पे? तो सारे स्टूडेंट्स कूद के बताएंगे सर कि लेसन नंबर फोर में हम लोग को यहां से डिस्कस करना है। तो टोटल आप लोगों का चार यूनिट बनता है। कितना यूनिट? चार यूनिट। लेकिन मेरे दोस्तों यूनिट को ध्यान नहीं देना, यूनिट के अंदर में क्या क्या पढ़ना है ये सब मायने रखता है। यूनिट के अंदर में क्या क्या पढ़ना है ये सबसे ज्यादा मायने रखती है और इसी पे हमारा फोकस ज्यादा होनी चाहिए, ठीक है। तो मैं फिर से कहता हूं मेरे दोस्तों कि जो भी स्टूडेंट्स अभी तक syllabus को, क्योंकि देखिए कोई भी काम करने से पहले अगर उस काम के बारे में मुझे पहले से ही पता चल जाए तो उसको करने में बहुत मजा आती है, और मुझे पता ही नहीं चले उस काम के बारे में तो हम लोग सही से उस काम को कर भी नहीं पाएंगे और हमें आलसी टाइप का महसूस होगा। तो आलसी टाइप को दूर करने के लिए पहले से मालूम होना चाहिए। तो आपको तैयारी करने से पहले syllabus पहले पता होना चाहिए, साथ ही साथ कैसे तैयारी करेंगे यह भी आपको पता होना चाहिए। तो तैयारी के लिए कुछ नहीं करना है, प्ले स्टोर से Missile Classes के आपको डाउनलोड करना है। और धनबाद डिस्ट्रिक्ट से मैं भी बिलोंग करता हूं और आप लोग भी बिलोंग करते हैं, किसी को मीट करना है मेरे साथ बीएसके कॉलेज याद रखिएगा माइथन डैम, ठीक है ना। तो इसी के साथ हम लोग मिलते हैं अगला वीडियो में।